सो वर्ष की अनवरत अटूट यात्रा किसी भी संस्थान की गुणवत्ता, प्रासंगिक्ता और जीवन्तता का परिचायक है। दिल्ली विश्व विद्याले ने अपनी समरिध ज्यान परंपरा के साथ स्वर्णिम यात्रा के सो वर्ष पूरे कर लिये हैं। दिल्ली विश्व विद्याले ने वर्ष 1922 में केवल तीन कॉलेज और 750 विद्यार्थियों के साथ शुरुआत की थी। पर आज 90 कॉलेज और 6 लाख से ज्यादा विद्यार्थियों के साथ देश का सबसे बड़ा विश्व विद्याले बन चुका है। विस्तार की अनंत संभावनाएं समीटे शिक्षा का ये वट व्रिक्ष पूरे आन, बान, शान से ज्ञान और राष्ट्र निर्मान के कारे में जुड़ा है क्योंकि पिछले सौ सालों में विश्व विद्याले से निकले अनेक विद्यार्थियों ने राष्ट्र जीवन में जो बहुमूल्य योगदान दिया, उनकी विरासत नई पीड़ी को लगातार प्रेरणा दे रही है साल 1931 में गांधी जी और एर्विन के मध्य समझाता इसी विश्व विद्याले के परिसर में हुआ था दिल्ली विश्व विद्याले राष्ट्री आंदोलन के साथ साथ राष्ट्र की विकास गाथा का साक्षी रहा है अपनी सशक्त अलूमनाई बेस के साथ दिल्ली विश्व विद्याले देश दुनिया के कोने-कोने में है एक प्रकार से विश्व विद्याले एक भारत श्रेश्थ भारत की भावना को प्रगार करता है आज 51 प्रतिशत चात्राओं के साथ DU नारी शक्ती की बरती भागिदारी और सामर्थे को भी प्रतिबिम्बित करता है देश के यशस्वी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेत्रित्व में पिछले नौ वर्षों में शिक्षा के क्षेत्र में व्यापक कदम उठाए गए है जाहे राष्ट्री ये शिक्षा नेती हो Higher Education को Future Ready बनाने से जुड़े कदम हो या युवा शक्ति की उर्जा को कौशल, नवाचार और उद्यमिता से जोड़ने से जुड़े प्रयास हो ऐसे सभी कदमों से आत्म निर्भर और विक्सित भारत की मस्बूत नीव तयार हो रही है इन सभी प्रयासों में दिल्ली विश्व विद्याले भी एक सक्रिय भागिदार बनकर योगदान दे रहा है आज 30 जून 2023 शताब्दी समारोह के समापन कारिक्रम के एतिहासिक अवसर पर दिल्ली विश्व विद्याले परिवार राष्ट्र निर्मान के पावनकार्य में खुद को पुनर समर्पित करता है जय हिंद